मेरा नाम संस्कृति शर्मा है मैं मध्यप्रदेश के शोपुर जिले से हूँ शोपुर जिले से मात्र विध्यार्थी में हूँ जो जेनियों आज तक बहुच पाई है पचास वर्श में विहाद से नमारा डिस्टिक्ट्स अमने मिडिल क्लास से आता हूं मतलब और हमारे बैग्राउंड इतने अच्छी निये कि मैं इतने फीज़ देगे पड़ सका हूं है कि हम इतना फीज दे पाए मेरे पिता जी किसान है और माता जी घर गरस्ती चलाते हैं और उनके लिए ये फीज मतलब अब तक हमें मिलती थी और हम लोग चला लेते थे उनसे लेने के में जरुरत नहीं होती थी जब यहां पर मंतली फीज 8000 या 9000 होगी तो हमें कोई भी पेरेंट्स यहां पर नहीं भेज़ेगा वो हमें कई और बी जगह पर पढ़ा सकता है जैन्यू में इंसान इसलिए आता है ताकि वह घरवालों से कम पैसे ले और अपने खर्चे पर अपनी पढ़ाई जारी रख सके इस एज में आकर हम एक बर्डन नहीं बना चाते अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाते है और अगर होस्टल में रहना इतना महंगा हो जाएगा तो ना घरवाले सपोर्ट करेंगे ना खु से नहीं ले रहे हैं कोई बच्चे ट्यूशन पढ़ा के बढ़ाई कर रहे हैं कोई कुछ कहीं से कोई छुट-छुटी जॉप कर रहे हैं आपने पहली बात तो इतना मैसिव सीट कट कर दिया 90% सीट कट हुआ है 80% लाइब्रेरी फंड कट हुआ है आप क्या चाते हैं अब यूबंद करना है मैं गाउं से आई हूं तो मैं अगर मैं पढ़ रही हूं इतना फिरी में अच्छे से पढ़ रही हूं आगे निकलूंगी तो मेरे गाउं की ओर लड़के भी आपढ़ने के लिए यह लोग इतनी पाबंद करेंगे बाहर नहीं जाएंगे और इतनी देंगे तो कोई बच्चा नहीं आ पाएगा ना आज जेनी में 45 क्या कम से कम 50 परसेंट ज्यादा बच्चे पूरे गाउं के जिनके घरवाले बहुत कम उनकी सेलरी है वह कैसे भी मतलए कि अपनी जो मैं एम सीम आता है उससे पढ़ते हैं यहां पर ताकि घरवालों को है मैं इसलिए आई हूँ यहां पर क्योंकि मेरी फीज नहीं है तो में डियू जा सकती डियू देने लाइक मेरे मामी पापा के पास पैसे नहीं ठीक है और बात यह है कि यहां पर एजुकेशन पैसे से नहीं तोला जाता है बाहर जितनी भी जगह एजुकेशन मिल रहा है बात करते हैं तो यहां पर दोनों तरफ की बात करेंगे आपको जो पढ़ाया जा रहा है अपको पैसे से नहीं मिलता है और दूसरी बात जब यह बोल रहे कि हमाने पास revenue नहीं आ रहा है तो क्या जेन्यू मशीन है जेन्यू एक फेक्टरी है जहां पैसे उत्पाद करेंगे आप पैसे के लिए नहीं बनाया जेनियों तो मैं इसलिए विरोध कर रहे हूं यहां पर पैसे यह फीस हाई का बिल्कुल सक्त विरोध करती हूं कि मैं देहीं नहीं पाऊंगे यहां पर पर प्रपूरजव होता है इसतरी सिस्टम होता है की पूरा कोरम होता है कोरम मैं स्ट्uneं रिपरजेंटेट्स बुलाया जाता है संब पास कर लिया गया उसमें प्षीज हाई कि इतना घुना बढ़ाया गया है कि कोई उस्ट्डिन अफरटेबल नहीं है जो नहीं हो जो बच्चे होते थे बैकवर्ड के उन्हें दो जार रुपए की स्कोलर्शिप मिलती थी अब इन्होंने क्या किया है कि नए जो मैनुवल आया उसमें सब का फीस बढ़ा दिया जिसे इन्हों 6,000 रुपए पे करने होंगे जबकि 2,000 रही उनका MCM आता है तो 4,000 कहां से देंगे तीन महीने हो गए मुझे आया हुए एक बार भी मेंटल प्रेशर नहीं आया है कि मेरे को पैसे मंगाने अपने घर से कि 3 यहां पे 8,000 रुपए देने लेकिन आज से मैं सोचने रगी हुँ जबसे इनने फीस आई के बात कि मैं अपने मम्मी पापा को क्या बोलेंगी वो कहां से पैसे देंगे यहां पे मेरे लिए 10,000 रुपए हमारी मीडिया और दुसी चीज़ हमारे लोग हमारी बाते क्यों नहीं सुन रहे हैं उनको क्यों लगता है कि जेनु के बच्चे सिर्फ ऐसी प्रोटेस्ट करने निकलते हैं या फिर उनका शौखिया ये काम है हम पढ़ाई करने आये हैं हम प्रॉपर इंट्रेंस एक्जाम देकर आये हैं हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है मेरा चौथा साल है इस उन्यूर्सिटी में एंड मैं नहीं देख सकती अपने उन्यूर्सिटी को ऐसे हम इतने दिन से ट्राइब कर रहे थे जेनु के भीतर कि हमारी प्रशासन बात सुने हमारा डेली के संजाय कम से कम रिपर है और जो हमारा स्टूडेंट बॉड़ी है जो हमारा राइट है उसको करें नोटिफाई करें देखें आज शात्र इतने सारे बड़े संख्या में आये यहां पर वह आये हैं अपने समस्या जो उनकी है जो उनकी ऊपर एक नियम तुपा गया है उसके निवारन के लिए कि युनिशिटी को अफिशल अंदर है तो ऐसे परिस्थिती में कोई एक आके हमसे बात करें यह हमारा डिमांड है वाइस चैंसलर अब तक हमसे मिला नहीं है बच्चे ऐसा थोड़ी नहीं कि कोई हत्यार लेकर आप से मिलने आ रहे हैं आप से अगर बच्चे दिन राथ प तब से यह वीसी बने हैं तब से जेनियू के बरबादी हर रोज हर रोज नए पन्ने पर लिखी जा रही है